Good morning all of you. B.Com part first, subject business administration, व्यवसाय प्रशासन, पेपर फर्स्ट, बिजनेस लॉ, व्यापारिक संनियम। छात्रों, आज अपन अध्ययन करते हैं प्रतिफल वाले चैप्टर में एक कोटेशन है, बिना प्रतिफल का अनुबंध व्यर्थ होता है। परीक्षा में ऐसा कोटेशन पूछा जाता है कि बिना प्रतिफल का अनुबंध व्यर्थ होता है, स्पष्ट कीजिए। तो इसको आप थोड़ा अच्छी तरह तैयार कर लेना परीक्षा के दृष्टिकोण से। भारतीय संविदा अधिनियम या अनुबंध अधिनियम की धारा 25 में स्पष्ट रूप से लिखा है कि बिना प्रतिफल के ठहराव व्यर्थ माना जाता है। अतः प्रत्येक अनुबंध में प्रतिफल होना आवश्यक है। प्रतिफल के अभाव में अनुबंध जुए के समान समझा जाता है और व्यर्थ होता है। एंसन के मतानुसार प्रत्येक सामान्य अनुबंध के लिए प्रतिफल आवश्यक है। प्रतिफल के अभाव में ठहराव अप्रवर्तनीय रहता है। न्यायाधीश डेनिंग का मत है कि अनुबंध के निर्माण के लिए प्रतिफल अत्यंत आवश्यक है। इन सभी के विचारों से यही प्रकट होता है कि वैध अनुबंध के निर्माण के लिए प्रतिफल का होना आवश्यक है। यदि अनुबंध में प्रतिफल का सर्वथा अभाव है तो अनुबंध व्यर्थ हो जाएगा। ये अधिनियम में और विभिन्न विद्वान और न्यायाधीशों ने ये बात स्पष्ट की है कि बिना प्रतिफल का अनुबंध व्यर्थ होता है। लेकिन इसके सामान्य नियम के कुछ अपवाद हैं, उनके द्वारा अपन यहाँ पे स्पष्ट करेंगे कि कुछ बातें ऐसी होती है, कुछ अनुबंध या ठहराव ऐसे होते हैं जिनमें प्रतिफल प्रकट नहीं होता है तो भी वो वैध माने जाते हैं। तो अपन हेडिंग डालेंगे अपवाद। इस सामान्य नियम के कुछ अपवाद हैं, कुछ अनुबंध ऐसे भी होते हैं जिनमें प्रतिफल नहीं होने पर भी वैध हो जाते हैं। धारा 25 में ही तीन अपवादों का वर्णन किया गया है, वो क्रमशः इस प्रकार है। नंबर वन, स्वाभाविक प्यार एवं स्नेह के परिणाम स्वरूप अनुबंध।
जब अनुबंध किन्हीं निकट संबंधियों के बीच स्वाभाविक प्यार एवं स्नेह के कारण होता है तो वह अनुबंध और वह अनुबंध लिखित तथा रजिस्टर्ड होता है तो ऐसा अनुबंध बिना प्रतिफल के भी वैध होता है। धारा 25 उपधारा एक। इस प्रकार स्पष्ट है कि अनुबंध बिना प्रतिफल के भी वैध हो सकता है। यदि फर्स्ट, यदि अनुबंध लिखित है। सेकंड, यदि वह अनुबंध प्रचलित विधि के प्रचलित विधि के अंतर्गत रजिस्टर्ड है। थर्ड, यदि वह अनुबंध निकट संबंधियों के बीच किया गया है तथा फोर्थ, यदि वह अनुबंध प्राकृतिक या स्वाभाविक प्यार एवं स्नेह से प्रेरित होकर किया गया है। यहाँ यह बात भी विशेष महत्व की है कि ऐसा अनुबंध स्वाभाविक प्रेम एवं स्नेह के कारण ही किया गया हो। अतः पक्षकारों के बीच निकट के संबंध के साथ स्वाभाविक प्रेम एवं स्नेह भी हो। पति पत्नी, माता पिता तथा बच्चे, भाई बहन और दामाद ससुर निकट संबंधी माने जाते हैं और उनमें स्वाभाविक प्रेम एवं स्नेह भी हो सकता है। इसी आधार पर एक मामले में कहा गया है कि एक भाई दूसरे भाई के ऋण को चुकाने का ठहराव बिना प्रतिफल के भी वैध होगा, यदि वह अनुबंध लिखित, पंजीकृत एवं स्वाभाविक प्रेम एवं स्नेह के आधार पर किया गया हो। सरोज बनाम ज्ञानदा के मामले में यह निर्णित किया गया था कि किसी पुत्री को उसके पिता द्वारा किया हुआ संपत्ति का दान ऐसी परिस्थितियों में जबकि पुत्री ने पिता को पिता की सेवा भी पर्याप्त की हो, इसी अपवाद के अंतर्गत वैध है। परंतु अनुबंध निकट संबंधियों के बीच होने के आधार पर ही उसे स्वाभाविक प्रेम एवं स्नेह से प्रेरित नहीं माना जा सकता। पक्षकारों ने यह वह बिना प्रतिफल का अनुबंध स्वाभाविक प्रेम एवं स्नेह से किया गया हो, यदि पक्षकारों ने यह अनुबंध आपसी झगड़े एवं क्रोध में किया हो तो यह अनुबंध व्यर्थ होगा। नंबर टू, अपवाद का दूसरा पॉइंट, स्वेच्छा से किए गए कार्यों की क्षतिपूर्ति के लिए किए गए अनुबंध।
जब किसी व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति के लिए स्वेच्छा से कुछ कार्य किया हो, जिसे करने के लिए वह दूसरा व्यक्ति वैधानिक रूप से बाध्य था और परिणाम स्वरूप वह दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति की सेवाओं की पूर्ण या आंशिक क्षतिपूर्ति करने के लिए अनुबंध करता है तो ऐसा अनुबंध प्रतिफल के अभाव में भी वैध होगा। धारा 25 उपधारा दो। इस उपधारा के अध्ययन से स्पष्ट है कि इसके अंतर्गत अनुबंध निम्नलिखित शर्तों के पूरा होने पर वैध होता है। नंबर वन, एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति के लिए कुछ कार्य किया हो। सेकंड, उसने वह कार्य स्वेच्छा से किया हो अथवा उस कार्य को करने के लिए दूसरा व्यक्ति वैधानिक रूप से बाध्य रहा हो। तथा थर्ड, उस दूसरे व्यक्ति ने पहले व्यक्ति की सेवाओं की पूर्ण या आंशिक क्षतिपूर्ति का वचन दिया हो। तीसरा अपवाद, काल बाधित ऋणों के भुगतान के लिए अनुबंध। वैसे कोई भी ऋणदाता अपने ऋणी से काल बाधित ऋण वसूल करने का वैधानिक अधिकार नहीं रखता है, किंतु यदि कोई ऋणी अथवा उसका कोई अधिकृत एजेंट उसकी ओर से किसी काल बाधित ऋण का आंशिक या पूर्ण भुगतान करने के लिए ऋणदाता से लिखित एवं हस्ताक्षर युक्त अनुबंध कर लेता है तो ऐसा अनुबंध भी वैध माना जाता है। अर्थात दूसरे शब्दों में अपन कह सकते हैं कि ऋणी अथवा उसके अधिकृत एजेंट द्वारा काल बाधित ऋण के भुगतान का अनुबंध किया जाता है तो वह अनुबंध बिना प्रतिफल के भी वैध होता है। किंतु ऐसे अनुबंधों में निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखा जाना आवश्यक है। नंबर वन, ऐसा अनुबंध स्पष्ट होना चाहिए। गर्भित अनुबंधों को मान्यता नहीं होती है। सेकंड, अनुबंध लिखित एवं हस्ताक्षर युक्त होना चाहिए। थर्ड, ऐसा अनुबंध आंशिक एवं संपूर्ण ऋण के भुगतान के लिए हो सकता है। फोर्थ, ऐसा अनुबंध शर्त रहित अथवा शर्त सहित हो सकता है। शर्त सहित अनुबंध को प्रवर्तित करवाने से पहले उस शर्त को पूरा करना पड़ता है। फिफ्थ, यह अनुबंध स्वयं ऋणी अथवा उसके किसी अधिकृत एजेंट द्वारा किया जा सकता है। सिक्स, वह ऋण जिसके भुगतान का अनुबंध किया गया हो वह वैध होना चाहिए। जैसे उदाहरण के रूप में ए बी से एक जनवरी 2009 को पाँच हज़ार रुपये उधार लेता है, किंतु वह आज तक इस राशि को नहीं चुका पाता है।
ए जानता है कि यह राशि काल बाधित हो चुकी है, टाइम बार्ड हो चुकी है, किंतु वह अपनी स्वेच्छा से बी को 1 जनवरी 2012 को उस राशि के लिए नया प्रतिज्ञा पत्र लिख देता है और हस्ताक्षर कर देता है। बी अब ए के विरुद्ध न्यायालय में वाद प्रस्तुत करके धनराशि प्राप्त करने का अधिकार रखता है, यदि वह समय पर भुगतान नहीं करता है। चौथा अपवाद, भेंट जो वास्तव में दे दी गई है। भेंट जो वास्तव में दे दी गई है पर प्रतिफल के अभाव में उसकी वैधता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अतः एक बार भेंट दी गई संपत्ति को इस आधार पर व्यर्थ नहीं कहा जा सकता है कि उसके लिए कोई मूल्यवान प्रतिफल नहीं था। धारा 25 के अपवादों के अतिरिक्त कुछ और अन्य भी अपवाद हैं जो इस प्रकार है। नंबर पाँच, दान देने के लिए अनुबंध। दान दे दिया अथवा ले लिया गया हो तो वह अनुबंध निष्पादित हो जाता है, उसकी वैधता को चुनौती नहीं दी जा सकती है। किंतु यदि भविष्य में दान या चंदा देने का कोई अनुबंध किया जाता है तो उस अनुबंध को तभी प्रवर्तित करवाया जा सकता है जबकि दान के वचन ग्रहीता ने दान प्राप्ति की आशा में कोई दायित्व उत्पन्न कर लिया हो। दान का वचन ग्रहीता से उत्पन्न किए गए दायित्व की सीमा तक दानदाता को दान देने के लिए बाध्य कर सकता है। सिक्स, छठा अपवाद, एजेंसी। अधिनियम की धारा एक के अनुसार एजेंसी के अनुबंध में प्रतिफल का होना अनिवार्य नहीं है। बिना प्रतिफल के भी एजेंसी अनुबंध को वैधानिक रूप से प्रवर्तित करवाया जा सकता है। सातवां अपवाद, निःशुल्क निक्षेप। निक्षेप दो प्रकार का होता है, सशुल्क और निःशुल्क। निःशुल्क निक्षेप में प्रतिफल नहीं होता है, फिर भी निक्षेप ग्रहीता तथा निक्षेपी को अनुबंध को कानूनी रूप से प्रवर्तित करवाने का अधिकार होता है। उदाहरण के रूप में अपन स्पष्ट सकते हैं, स्पष्ट कर सकते हैं, ए बी की कार निःशुल्क मांग कर ले जाता है। यदि ए लापरवाही से गाड़ी का एक्सीडेंट कर देता है तो बी अपनी गाड़ी की क्षतिपूर्ति के लिए ए को बाध्य कर सकता है। निःशुल्क निक्षेप का यह उदाहरण बहुत अच्छा है। आठवां एवं लास्ट अपवाद, अधिक धन के पूर्ण भुगतान में कम धन चुकाना। कई बार ऐसे अवसर आते हैं जबकि ऋणदाता एवं ऋणी के बीच ऐसे ठहराव होते हैं जिनके अंतर्गत अधिक धन के पूर्ण भुगतान में कम धन चुकाने की व्यवस्था होती है, किंतु ऐसे ठहराव को तत्काल निष्पादित करना होता है, क्योंकि ऐसे ठहराव को बाद में प्रवर्तित नहीं कराया जा सकता है। यदि अतः यदि ऋणदाता ऋणी से कम धन प्राप्त करके संपूर्ण भुगतान हुआ मान लेता है तो वह संपूर्ण ऋण भुगतान हुआ या चूकता हुआ मान लिया जाता है। तो ये आठ अपवाद हुए। इसमें प्रथम चार अपवाद अधिनियम की धारा 25 में बताए गए हैं और इसके अलावा अगले सारे अपवाद कुछ न्यायालयों के निर्णय के आधार पर बताए गए हैं। धन्यवाद।